Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे उत्तराखंड मॉक टेस्ट का पार्ट 89। इस वीडियो में आपको uttarakhand gk के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम uttarakhandpolice, lekhpal, patwari, उसके अलावा जितने भी अदर एग्जाम होने हैं uksssc के, उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। गाइज़, अगर आपको वीडियो 1% भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल STUDY WITH DEVBHOOMI से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर में बने घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लें, ताकि आप हम जब भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन जो आपको सीधा मिल जाए। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बागेश्वर को भोट द्वार कहा है? तो देखिए बागेश्वर को भोट द्वार जो कहा है गाइज, ये कहा है राहुल सांकृत्यायन जी ने, ठीक है, यानी बी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बाघनाथ मंदिर में भगवान शिव के किस अंग की पूजा होती है? तो देखिए बाघनाथ मंदिर जो है बागेश्वर में स्थित है और यहाँ पर जो है नाभि की, ठीक है, भगवान शिव की नाभि की पूजा होती है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, चित्रकला की गढ़वाल शैली का प्रयोग किस मुगल शासक के काल में हुआ था? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है गाइस ये। तो देखिए चित्रकला की गढ़वाल शैली का जो प्रयोग हुआ था ये हुआ था औरंगजेब के शासन काल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से रघुनाथ मंदिर स्थित है। तो देखिए रघुनाथ मंदिर जो स्थित है गाइस ये स्थित है उत्तरकाशी में, ठीक है। कहाँ पर है? उत्तरकाशी में। और उत्तरकाशी में गैर पुजेली एक जगह पड़ती है, गैर पुजेली, ठीक है, वहाँ पर स्थित है। और जो प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है वो टिहरी में है, ठीक है। जो प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है वो कहाँ पर है? तो वो टिहरी में है गाइस, ठीक है। तो रघुनाथ मंदिर दो जगह है, एक तो टिहरी में और दूसरा उत्तरकाशी में। अगला है, कृष्णपुर क्षेत्र किस जनपद में स्थित है? तो कृष्णपुर क्षेत्र जो स्थित है गाइस ये स्थित है नैनीताल में। कहाँ पर स्थित है ये? नैनीताल में स्थित है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, प्राचीन दृष्टि से महत्वपूर्ण बामड़ी गांव किस जनपद में स्थित है? तो देखिए प्राचीन दृष्टि से जो महत्वपूर्ण है बामड़ी गांव, ये जो स्थित है ये स्थित है चमोली में, ठीक है। और चमोली में भी अब अगर पूछ ले आपसे किस जगह पर है तो बद्रीनाथ के पास, ठीक है। कहाँ पर है? बद्रीनाथ के पास चमोली में। अगला क्वेश्चन है, ऑकलैंड हॉल्स स्टेट किसका पुराना नाम था? तो देखिए ऑकलैंड हॉल्स स्टेट जो पुराना नाम था ये किसका था? रानी खेत का। किसका था गाइज? रानी खेत का। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, वन प्रबंधन अधिनियम 1982 में कितनी जड़ी बूटियों को प्रतिबंधित किया गया? तो देखिए वन अधिनियम जो वन प्रबंधन अधिनियम आया था 1982 में, तो उसमें 114 जड़ी बूटियों को जो है प्रतिबंधित किया गया था। अगला है, असुर वे नेथाना देवी मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो देखिए असुर वे नेथाना देवी मंदिर जो स्थित है गाइज, ये स्थित है अल्मोड़ा में। कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में। और किस पहाड़ी पर? तो आप याद रखेंगे राम पादुका पहाड़ी है, ठीक है, उस पर जो है ये स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, शीतला देवी मंदिर की स्थापना कब हुई? तो शीतला देवी मंदिर की जो स्थापना हुई थी गाइस, ये हुई थी बारह सौ सत्तावन में, ठीक है, बारह सौ सत्तावन में। कहाँ पर? द्वाराहाट अल्मोड़ा में। इसका जो स्थापना हुई थी वो रामदत्त तिवारी थी, जो रामदत्त तिवारी थे, ठीक है, उनके अनुरोध से हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, कौसानी किस पट्टी में स्थित है? तो कौसानी देखिए वैसे बागेश्वर में स्थित है गाइस, ठीक है। और पट्टी की बात करें तो बोरारो पट्टी है, ठीक है, कौन सी है? बोरारो पट्टी, ठीक है। और देखिए जो कौसानी है किस पहाड़ी पर स्थित है? तो पिंगनाथ पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, गुदिया खाटल, तो गुदिया खाटल किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है? तो देखिए गुदिया खाटल, अगर क्वेश्चन पूछ लेता है कि गुदिया खाटल किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है, तो आप याद रखेंगे त्यूनी। किसका है प्राचीन नाम ये? त्यूनी का, ठीक है। अगला हो जाएगा, मछलियों की भिन्न भिन्न प्रजातियों हेतु मशहूर रानी झील किस जनपद में है? तो देखिए जो मछलियों की भिन्न भिन्न प्रजातियों के लिए जो मशहूर रानी झील है गाइज, ये कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में। कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में, यानी सी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला है, कुमाऊं में प्रचलित कुशयोल क्या है? तो देखिए कुमाऊं में प्रचलित है कुशयोल, तो ये क्या है? एक, यह एक सामाजिक परंपरा। क्या है ये? एक सामाजिक परंपरा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, गढ़वाल का कौन सा गढ़ भोटिया जाति से संबंधित है? ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये है गढ़तांग गढ़, ठीक है, गढ़तांग गढ़ जो है ये भोटिया जाति से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, हरेला त्योहार को हिमालय में क्या कहा जाता है? Very very most important question है। तो हरेला त्योहार को हिमालय में जो कहा जाता है ये कहा जाता है रिहाली। क्या कहा जाता है? रिहाली, यानी ए ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? तो देखिए उत्तराखंड का जो अन्न भंडार कहा जाता है ये कहा जाता है तराई क्षेत्र को। किसको कहा जाता है? तराई क्षेत्र को, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, प्रसिद्ध वैतरणी सरोवर किस बुग्याल में स्थित है? तो देखिए प्रसिद्ध वैतरणी सरोवर जो है ये किस बुग्याल में स्थित है? तो आप याद रखेंगे बेदनी बुग्याल में। किस में है? बेदनी बुग्याल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, ग्रीन टैक्सी सेवा है। तो देखिए ग्रीन टैक्सी सेवा क्या है ये? तो ये चमोली पुलिस है, ठीक है। क्या है ये? ग्रीन टैक्सी सेवा, ये एक चमोली पुलिस है, ठीक है। तो सी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फ्रैंक, ठीक है, फ्रैंक स्मिथ। तो देखिए ये फ्रैंक लिख दिया गया, ठीक है, यहाँ पे फ्रैंक स्मिथ था, ठीक है। तो फ्रैंक स्मिथ ने फूलों की घाटी की तुलना किससे की थी? तो फ्रैंक स्मिथ ने जो फूलों की घाटी की तुलना की थी गाइस, ये की थी आयरलैंड से। किससे की थी? आयरलैंड से। तो बी ऑप्शन जो है हमारे इसमें राइट हो जाएगा। तो गाइस ये थे आज के Uttarakhand mock test part 89 के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। गाइस आपके 20 में से जितने भी मार्क्स आए हों आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.